हे त्रिलोकिनाथ हे पद्वनाब आपको कोटी कोटी धन्यवार आपका धर्ती बरफ्तरण संपोण जगत के लिए कल्यानकारी सिद्ध होगा अब जिस रूपनें भी दिखाई दे वही रूप सुंदर और महान है आपका ये वामन रूप भी अतनत मनौहर है और मात देवराज परंतो इस बार मैं स्वयन धर्ती पर बिक्षा मांगने आया हूँ पेच्छा मांगने हां देवराज पेच्छा मांगने एक बिख्षुक पनकर आपकी बाणी सुनकर हम समस्देवता मूख रह गये हमें अश्चर्य हो रहा है है सर्वेश्वर क्यों आश्चर्य क्यों हो रहा है देवराज पेच्छा मांगना कोई भला कार्य नहीं यह जग्दिश्वर पेच्छा मांगना तो एक निक्रिस्ट कर्म है तिंदनी एकार्य है तामाजी कपराद है इक चुक तो दया का पात्र होता है भी देवराज आप जो कह रहे हैं वो अवश्य ही असक्ति नहीं पर कुल प्यास सक्ति भी नहीं मैं समझा नहीं है निलकांत देवराज वो विक्षा जो अथक परिश्रम के भैसे शारेरिक कश्ट उठाने के भैसे अलस्य से मांगी जाती है वो अवश्य ही एक निक्रष्ट कर्म है जो नुंदनियों है एक सामाजी का पराद है प्रम्तु विक्षा के और भी दो रूप होते हैं देवराज और रूप? और रूप क्या हो सकते हैं जगडिश्वर? देवराज ज्ञान से देखें तो अर प्रानी जन्म से बिक्षुकी होता है उसका सारा जीवन बिक्षा मांते मांते ही व्यतीत होता है और वो जिन वस्तूओं की बिक्षा मांता है उन सारी वस्तूओं की दिन्दा भी नहीं की जा सकती आप ज्ञान का शुरूत हैं है निलकान, ज्ञान का अधार है, जो आप जानते हैं, कोई और उसका एक अंच भी नहीं जान सकता, परक्षमा करेम, हम आपके विचार समझने में असमर्थ है, आप जो कह रहे हैं, हमें उसकी व्याक्या जानने की इक्षा हो रही है, कोई प्रा प्राणी तो जन्म लेते ही, सर्वप्रथम अपने माता से दोद की विख्षा मांगता है, है ना, फिर जैसे ही आयू बढ़ती है, अपने पिता से सुरक्षा की विख्षा मांगता है, एक शिष्ष के रूप में अपने गुरू से ग्यान और विद्या की विख्षा मांगत नहीं पीडियां पुरानी पीडियों से उनके अनुभव की बिख्षा मांगती हूं कि जड़ की सुरक्षा के लिए जल से अने की सुरक्षा के लिए वायू से और फल फूलों की वृद्धी के लिए प्रकाश से बिख्षा मांगती हूं कि क्या यह सत्य नहीं है देवराज है भन्न है वासुरेव भन्न है आप कि इतनी ज्ञानवर्थों को मनमोग बाते हैं आपकी आपने तो भिक्षा के अर्थी बदल दिये तेर्व राज कि पुश्प के निकट जाय बिना इसका निल्ले नहीं किया जा सकता कि उसमें सुगंध है या तुर्गंध आपके निकट जाय बिना इसका निल्ले नहीं हो सकता कि उसका जल भीने योग्या है या नहीं और उसी प्रकार किसी भी वस्तु को ध्यान से देखे बिना इसका निल्ले नहीं हो सकता देवराज कि उस वस्तु में गुण है या अवगुंध देवराज अर्व भिक्षा महान है जो ज्ञान में वृध्धी करती है और अभी तो आपने स्वयम मुझे भिक्षा मांगते देखा आपने हमारे नित्र खोल दिये त्रिलो की नाथ विक्षा सदेव शीष नवाघर मांगी जाती है देवराज सेर का चुकना मन और मस्तिश्क में भरे हुए अहनकार की मृत्यू की गोश्रा है अहनकार जो प्राणी का सबसे महान वहीरी है देवराज और यदि इस वामन रूत में मैं भिक्षा मांगूंगा तो एक आदर्श प्रस्थापित होगा मानव यह समझ पाएगा कि भिक्षा का सही अर्थ क्या है क्योंकि यदि मैं बिक्षा मांगूंगा तो केवल मानव कल्यान के लिए जगत कल्यान के लिए जो की मेरा लक्ष है बेवी स्वामी आप कहां खो गई थी आप जो आपको मेरे आने तक काभास नहीं हुआ इतनी महान घटना हुई है आप संभरता स्रिष्टी की सौभाग्य वतिनारी है कि भगवान श्री विष्णू ने मानव रूप में जन्म लेने के लिए आपको माता के रूप में चुना है परन्तु आपके मुख पर ये जिन्ता की छाया अच्छी नहीं लगती क्या बात है आप प्रसन नहीं है ऐसा मत कहिए स्वामी मैं बहुत प्रसन हूँ इतनी प्रसन हूँ कि मेरे पाउँ धर्ती पर नहीं पड़ रहे जिसे भगवान शे विश्णों की मापन्ने का सम्मान मिला हूँ वो प्रसन है क्यों नहीं होगी किन्तु क्या देवी उनका ये वामन अवतार मेरे लिए चिंता और भहे का कारण बना हुआ है इतना छोटा आकार लेकर वो इतनी शक्तिशाली बली का सामने कैसे करेंगे कहीं उन्हें कोई हानी न पहुंचे मुझे तो हर पल यहीं चिंता दुखी कर रही है यहीं भैखाये जा रहा है देवी वे इश्वर हैं वे जो करते हैं उसके पीछे क्या कारण है ये तो वही जानते हैं यदि वे चाहते तो वो एक विशाल काय रूप भी धारण कर सकते थे प्रंतु नों ने अपनी स्विच्छा से वामन रूप का चैन किया इसके पीछे भी कोई कारण अवश्य होगा कोई भेद अवश्य होगा आप जिंता ना करें सब कुछ भगवान विश्णु पार ही छोड़ दें उत्रबली उत्रबली अरे यह गुर्द्र को अचानक क्या हो गया मैंने अपने जीवन में उन्हें कभी इतना व्यग्र और भेवीत नहीं देखा लगता है गुर्द्रबली उत्रबली गुर्देव प्रणान गुर्देव प्रणान गुर्देव क्या बात है आप इतिने चिंती तोर हुए क्यों उठे मुझसे कोई प्रश्ण मत पूछना वत्स मेरे पास प्रश्णोत्तर का तनिक भी समय नहीं है जो कुछ मैं कह रहा हूं उसे ध्यान से सुनो और उसका पाल प्रश्णोत्तर का समय नहीं है एवल इतना जान लो कि मैं उनके शर्यंत्र को सफल नहीं होने दूँगा प्रणतु इसके लिए तुम्हें इसी समय मेरे साथ चलना होगा जो आगया गुर्देव परंतु मुझे कहां चलना होगा क्या करना होगा तुम्हें सबसे पहले मेरे साथ चलकर अश्वमेध यग की घोशना करनी होगी मुझे विश्वास है लोग में किसी के पास इतना साहस नहीं है कि वो तुम्हारे अश्व को रोक सके और यदी अश् स्क्रिया संपूर्ण हो गई तो देवताओं का शर्यंत विफल हो जाएगा गुर्देव मैं आपसे नुलोद नहीं करता परंतु यदि आपकी इक्छा हो तो मुझे देवताओं के शर्यंत का कुछ ग्यान दोजें तुम्हें स्मरण होगा कि दे माता दिदी तुम्हारी द है और वो अपने पुत्रों के लिए शमादान मांगने आई थी मुझे इस बात का भी हनुमान है पर तुमने पहले ही अपना निर्ने सुना दिया था कि तुम देवताओं को शमादान देने के अत्रिक्त किसी को भी और कुछ भी दे सकते हो तो देव माता को निराज शोकर तुमारे दोर से लोटना पड़ा तो फिर गुरुदेव फिर वो विश्नु के पास गई और उन्हें उनका एक पुराना वचन निस्मरण और उसी के फलसरूब विश्नु ने धर्ती पर अवतार ले लिया यह तो बड़ी प्रसनता की बात है गुरुदेव उतनी प्रसनता की बात भी नहीं है जितनी तुम समझ रहे हो यह कैसी बात है इसका अनुमान केवल मुझे है अब कोई भी प्रस्न मत पूछना देना को सारे विश्मि भ्रमण का देश दो यग्ग का अश्व छोड़ो लोग को जीत लो कोई तुम्हारे समख्ष ठहर नहीं सकता मैं सफलता के इतने उच्च शिगर पर पहांच कर मिजलना और गिनना नहीं चाता वत्स अब एक शण भी नश्ट करना महाँ पाप होगा यह मेरी आज्या है यह मेरा अदेश है गुर्देव आपकी आज्याका भी और इसी समय पालन किया जाएगा यह कि अग्यकाश अभी छोड़ा जाएगा अब मुझे जाने की अनुमती दीजिये माता श्रीप कि अधियान्य करना है कि अभी तो मैने तुम्हें जीबर की निहारा भी नहीं है कि अभी अपने स्थेह सागल से एक भान भी नहीं दे सकी हूं माता, मैं तो आपका पुत्र बन के जन्मा हूँ, आपके स्नेह पर मेरा अधिकार सदैव रहेगा परंतु सरुप्रथम, मुझे मानव कल्यान का लक्ष प्राप्त करना है मुझे बली के पास जाना है माता बली के पास? परंतु पुत्र, वो बहुत शक्तिशाली है, बहुत विशाल काई है और तुम? और मैं देखने में दुर्बल और आकार में छोटा हूँ, यही कहना चाहती है न आप? हाँ पुत्र भाता, साहस का आकार शरीर के आकार पर निर्भर नहीं होता और भीतरी स्वरूप, भारी रूप पर निर्भर नहीं होता और फिर इस बार तो मैं अहिंसा का संदेश लेकर आया हूँ ना? आपका पुत्र बनकर जन्म लेने से पहले ही मैंने यह कह दिया था माता कि मेरा लक्ष बली से युद्ध करना नहीं है, उसका वद करना नहीं है मुझे तो केवल उसके एहंकार का नाश करना है मुझे बली को ये जताना है माता, कि मैं सब कुछ सहन कर सकता हूँ परंतु मानव परत्याचार और मानव अत्याक कदा भी सहन नहीं कर सकता मुझे उसे ये बताना है कि विश्व विजेता होकर भी कोई भी इश्वर से बड़ा नहीं हो जाता उसे ये समझाना है माता कि दानी होने का अर्थ ये नहीं है कि कोई महानतम हो गया इश्वर से भी बड़ा हो गया यूँकि इश्वर जो दान दक्षिना की सामगरी देता है बंदार देता है वही सबसे महान होता है ये माता उसे मुझे ये भी समझाना है कि इश्वर धनवानों का चुनाव केवल इसलिए करता है कि वो धन निर्धनों तक पहुँच जाए और ये सब कुछ बताने के लिए मेरा बंदी के पास जाना अलिवार यह है माता मुझे अनुमती दीजिए मैं माँ हूँ धर्ती माँ बंदी की सेना अश्व लेकर सारे विश्व में गई कोई भी उसके सामने ठहर नहीं सका किसी को उसका आश्व रोकने का साहस नहीं हुआ उसकी सेना उसका आश्व लेकर विजय पता का फैराती हुँ लोट आई और आरंभ हुआ यग्य का समापन गया हुआ आश्व थेश्व लेकर सामने प्टाइब का आश्व लेकर झाल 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 यग्य के समापन के लिए अंतिम समिधा डालो वत्स यग्य समापन के अंतिम शन है ये पून आहुती डालो ओम भावतु भिक्षाम देही पेट जाओ वक्स तुम यग्य छोड़कर कहीं नहीं जाओगे विक्षाम देही राजन शमा करें गुर्देख किन्तु बली के द्वार पर कोई भिक्षो काए और उसे भिक्षा के लिए दूसरी बार भी गोहर करनी पड़े तो बली की दानी विर्ति को सौ बार दिकार है अब मैं नहीं रुक सकता वत्स रुख जाओ वत्स रुख जाओ मानाम राजन प्रणाम ब्रामोदेव कहिए का चाहिए आपको राजन मैं तो एक साधारन ब्राम्मन हूँ और एक ब्राम्मन विक्षा के अतरीक द़र क्या चाह सकता है क्या विक्षा चाहिए आपको सौण गोधन गजदन हीरे मोती नहीं राजन मुझे इनमें से कुछ भी नहीं चाहिए ब्रामरदेव तो फिर जो भी आवशक्त हो आपकी मेरे सामने व्यक्त कीजे यदि मेरे वश में हुआ तो मैं इसे पूरा करने में तनि भी संकोश नहीं करूँगा राजन राजन मुझे तो केवल तीन पक भूमी चाहिए तीन पक भूमी ब्रामरदेव क्या करेंगा अब तीन पक भूमी का मैंने तो ये सुना था कि दानी बली मैं ये पूछता है कि वो दान किसे दे रहा है और मैं ये पूछता है कि वो दान में क्या चाह रहा है ब्रामलदेव, मैंने तीन पक भूमी मांगने का करण इसलिए नहीं पूछा था, कि मैं परियास करना चाहता हूँ पर पिर क्यों पूछा? मैंने इसलिए पूछा था प्रामोदेव, यदि कोई ऐसा व्यक्ति तीन पक भूमी मांगे, जिसका आकार साधारन व्यक्ति की तरह हो, तो भी उसका कुछ भला ना होगा, और आप जैसे आकार वाली व्यक्ति के, तीन पक तो और भी कमिस्तान घहरेंगे, उसमें तो साधारन व्यक्ति खड़ा भी नहों पाएगा, राजन, मैं ये तीन पक भूमी किसी साधारन व्यक्ति के लिए नहीं मांग रहा हूँ, स्वयम अपने लिए मांग रहा हूँ, आप में एक शमता हो तो भीक्षा दान करे, नहीं तो मैं आगे बढ़ू, मैं आपको यहां से कहीं नही ब्रामदेव, मुझे तो यह सोच कर राश्चर हो रहा है, कि आप महा सागर से केवल एक गून पानी मांग रहे हैं, परवत से केवल एक कण चाहते हैं, आप मुझसे केवल तीन पक भूमी मांग रहे हैं? और मैं छुप्द हो रहा हूँ, के इतना छोटा, इतना साधारन, इतना तुछ दान लेते हुए, आपको तो लज्जा नहीं आ रही है, किन्तु ब्रामलदेव, देते हुए मुझे लज्जा आ रही है, मांगिये ब्रामलदेव, कुछ ऐसा मांगिये, कि जिसे देते हुए मुझे प्रसनता हो, गर्व हो. लाजन मुझे तो केवल तीन पर भूमी चाहिए कुछ मत देना वत्स इस ब्राह्मान को कुछ मत देना इसे कुछ मत देना वत्स इस ब्राह्मान को कुछ मत देना गुर्देव किन्तु क्यों इधर आओ ये ब्राह्मान नहीं है तो तो फिर कोँ नहीं है ये छलिया है ये स्वैम विष्णु है शरी विश्णु वावान हाँ विश्णु जिसे तुम सब बड़े आधर से शरी विश्णु भगमान कहते हो परन तु मैं जानता हूँ ये कौन है क्या है देखो ना आज भी वावन रूप में हमें ठगने आ गया है नहीं गुर्देव नहीं आप तो भाली भाती जानते हैं कि मैं माता लक्ष्मी का कितना बड़ा अपा सकूँ मैंने तु उनसे भी कहा था कि मैं भागवान विश्णु के दर्शन करना चाहता हूँ जो मेरे दादशी प्रलात की पूजे है गुर्देव मैं कितना सौभा के शाली हूँ कि आज भागवान सौन चलकर मेरे द्वार पर आये है मैं तो प्रसनता से फूला नहीं समा रहा हूँ मुल्क मत बनो तुम विश्णु को नहीं जानते हो ये तुम्हें दर्शन देने नहीं दंड देने आया है गुर्देव भागवान यहां किसलिया है मेरे लिए कोई मात्वनी रगता वे यहां आये हैं मेरे लिए बस यहीं मात्वपूण है मैं जिनकी दर्शन के लिए इतना व्यकूल था वे मेरे सामने हैं क्या इससे बड़ा सौभाग है संभाव है और और वे भी बिक्षुब मन कर ये जब एक धोंग है एक छलाव आया है तुम इसके छल में मत आना महाराज के विचार में यदि कोई परिवर्थन हुआ हो तो ये ब्रह्मन बिक्षा लिये बिना भी जा सकता है राजन नहीं भग्वन नहीं वो फिर मेरी तीन पग भूमी मने दे दी दे भग्वन मने दे दी यो नहीं महाराज संक्रप लेना होगा अवश राजन लगता है कि कमंदल में कोई केट फस गया है लोगेेता हरे इस सुछल के ले दो Allez वोगेशो अवशन जीए प्छव चरेढ़ मेरी थादा राजन केट निकल गया हे ब्रामोदेव लीजे मैंने संकल्प ले लिया मेरे अहो भाग्ये के संसार को सब कुछ बाटने वाला आज मुझसे केवल तीन पग भूमी की आचना कर रहा है ब्रामोदेव नाप लीजे तीन पग भूमी मेरा दान स्विकार करके मुझे धन्ने कर दीजे तर्लो वाच मैं तीन पग नापता हूँ ब्रामोदेव ठाला आज मेरे तीन पग ठान स्विकार करें तीन के धन्ना वाच भूम्ट पूम्ट राटना आजी तीन पक्त राता आजी ए दन्ना स्विकार के तीन पगूम्ट स्विक्पार की देसना रहा है झाल झाल कर दो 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 तो दो फिली गंडा का उपतरना है नहीं अब इसका सम्हों नहीं भुआ है कर दो कर दो कर दो कर दो है आदी प्रजापती मुझे अपने कमंडल से मुक्त करने की किरपा कीजिए मुझे धर्दी पर जाना है धर्दी मुझे पुकार रही है धर्दी को मेरी आवश्यक्ता है मैं जानता हूँ देवी गंगा प्रिथ्वी पर आपका अउत्रण नितांत अवश्यक है धिन्टू अभी आपके प्रिथ्वी पर अउत्रण का समय नहीं आया है अभी आपको यही मेरी कमंडल में रहके प्रतिक्षा करने होगी जो आगया हे बली मैंने पहला पग उठा कर समस्त धर्ती और पाताल को नाप लिया है अब मैं दूसरा पग उठाने जा रहा हूँ अब मैं बला अपके लग एक रहा है अब मैं यह है अब मैं दूसरा तरल दूसराश वित्वी आप है अपकी आया है अब मैं दूसरा पाता इसनुदू अपक लिए और हम दूसरा है कि दूसरा पग उठाकर मैंने समस्त नक्षत्र मंदल और आकाश को नाप लिया है बली मैं जानता हूं ब्रामलदेव तब तो ये भी स्मरण होगा कि मैंने तीन पग भूमी मांगे थी प्रभू मुझे इस बात कभी भली बाती स्मरा है और अब तीसरा पग रखने के लिए कोई स्थान शेश ही नहीं है ये भी जानता हूं प्रभू हे बली क्योंकि तीसरा पग धरने के लिए कोई स्थान शेश नहीं है यदि तुम जाहो तो मैं तुम्हें तीसरा पग शमा कर सकता हूं नहीं प्रभू ऐसा मत कहिए जिन हातों आज तक बली से दान स्विकार किया है वे हाथ साक्षी है जिन आखों नाज तक बली को दान देते वे देखा है वे आखे साक्षी है जिन कान नाज तक बली की दानी प्रवित्ति की ख्याती सुनी है वे कांथ साक्षी हैं कि बली कभी अपना संकल्प से नहीं फिरता है बली ने साधा अपने हाथ खोल कर और नेत्र बंड करकर दान दिया है प्रभु बली ने आपको तीम पक भूमी दान करने का वचन दिया है प्रभु तो आपको अपना तीसरा पक उठाने ही पड़ेगा कि आपके दूनों पगोंने यह सारी शृष्ष्टी मेरा सारा राजपाट और जो छेत्र मने जीते थे वे भी नापली आपके वले की स्थान बचाएं जिस पर मेरा अधिकार है जो मेरा है मैं तुम्हारा वाक्य ओर्ण हने की पतिक्षा कर रहा हूँ बली व कौनसी वस्तु है जिस पर अभी तुम्हारा अधिकार है प्रभू व वस्तु है मेरा शरीर बस अब मेरी काय ही बची है जिससे मैं अपनी कह सकता हूँ, जिस पर अब भी मेरा दिकार है प्रभू, आप अपना तीसरा पग मेरे शीश पर धरिये ताकि संसार ये जान ले के बली के वल देना नहीं, बचन निभान भी जानता है प्रभू, क्रपा करके उठाई अपना पवितर पग और धर दीजे मेरे शीश पर प्रभू, ये मेरा अगरे भी है, मेरा हट भी है, और मेरी विनिती भी है हे बली यदि तुम्हारी यहीं इच्छा है और यदि तुम यह समझते हो कि इसी में तुम्हारा उधार है तो मैं ऐसा ही करूँगा हे फिमा करूँ आखए ह мешाड़ सेवें फबला एो हुईए तुम्हार आखशा चामेश सेवें तुम्हारा है у कि इसी में तुम्हार्व। मैं धन्य हो गया प्रभू मैंने अपना वचन निभा दिया इसोनचे हैं अभली तुमने अपना वचन निभाया तो सँझे पर जानते हो कि यह सब माने क्यों किया मॉट्व विह तुम इतना जानता हूं कि संभवता इसी में मेरा उधार में ही थे बली तुमने अपने जीवन का प्रारंब बड़े शुब और उत्तम धंग से किया था परंतु जब तुम जीवन के दो राहे पर पहुंचे तब तुम उस मार्ग पर चल पड़े बली जिस पर असत्य का देरा था एंकार का अंधेरा था यह वो मार्ग नहीं था बली जो मेरे भक्त प्रलाग में चुना था यह तो हिरन्य कशपू की प्रव्रति का मार्ग था जिसके दमन चक्र को रोकने के लिए स्वयम मुझे नरसिंग अवतार धारण करना पड़ा था जगदीश्वर का लक्ष है मानव का कल्यार आये वामन रूप में धरती पर भगवार दो पग में भगवाल ने ना पे दो नो धा